हाला एब्रिवान आज हम बात करने वाले हैं M.com 3rd semester examination paper 2019 और यह paper first है और यह maximum 40 marks का हुआ है regular students के लिए अगर आप private है तो यह 50 marks का होता है चलिए इस paper की बात करते हैं यहापा इसके अंदर 2 section है section A और section B तो मिहू सुनम जेन चलिए आगे paper को देखते कि किस टाइब से question इस paper के अंदर पूछे रहे हैं और each question यहापे 3 marks और 100 words में इसके answer आप लोगों को देने हैं और unit first से पूछा गया प्रबंद की अर्थ शास्त्र कला है या विज्यान बताईए प्रबंद की अर्थ शास्त्र का महत्व बताईए मांग का नियम क्या है पूर्ती की आलोशना से आप क्या समझते हैं उत्पादन हास नियम क्या है पेमाने के प्रतिफल का अर्थ बताईए व्यापार चक्र की अवस्थाएं बताईए ब्यापार चक्र की विशेष्टाएं दीजिए यूनिट फिप्ट से पूछा गया है लाप की परीबाशा दीजिए और लाप का वर्की करन कीजिए अब आजाता है आपका स्क्षन भी जो होता है आपका लोंग आंसर टाइब कोशन यहने 5 इंटू 5, 25 मार्ट अगर आपको वीडियो अचा लगता है प्लीज लाइक करें शेयर करें और अगर आपने चैनल अभी तक सुब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें इसके लावा अगर और भी स्विस्टर के इग्जामेशन पेपर सारे की सारे अवेलेबल है हर सब्सक्राइब के तो आप आपके जूनियर से आपके छोटे ब्रदर से एक शिस्टर है उनको भी चैनल सजेक्स कर सकते हैं और सारे सब्जेक्स के पेपर अवेलेबल है, ओल्डर्स पेपर साथी साथ में सुपर मोडल कोशन पेपर भी अवेलेबल होते रहते है टाइम टू टाइम तो आप चैनल को अगर सुब्सक्राइब करेंगे तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशल होगा और आपको इसुझा की विवेशना कीजिए उदासिंता वक्र विशलेशन की प्रमुक आलशनाओं को समझाईए उपबोक्ता सिद्धान्त के आधारभूत प्रमे का विवेचन या सुरी विवेचना कीजिए यूनिट थर्ड है परिवर्तन शील अनुपातों के नियम की विवेचना कीजिए इ यूनिट फोर्थ व्यापार चक्र को नियंतित करने वाले उपाय दीजिए व्यापार चक्र के अमोद्रिक सिद्धान्त का वंडन कीजिए लाब अनिशित्ता वहन करने का पूरुसकार है समझाईए तोड़ा सा पेपर जरूर ये फट गया है और लास्ट कोशन है लाब का आर्थेवं प्रकृति स्पस्ट कीजिए तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें थैंक यू वाचिंग फो माव वीडियो और अल्दम थैंक यू